हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश पटवारी और व्यापम परीक्षा के लिए हमारी एक एमसीक्यू सीरीज़ भी चल रही है, थ्योरी क्लासेस भी चल रही हैं। उसी सीरीज़ में आज हमारा ये अड़तीसवां भाग है। आज मैं प्रिंटर से संबंधित एमसीक्यू करा रही हूँ आपको। और ये मतलब आप ये समझिए व्यापम की परीक्षाओं में ये पूछ, इससे संबंधित तीन या चार प्रश्न आपको पूछना ही पूछना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कौन सा है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कैसा होता है? यूनिडायरेक्शनल होता है, सिक्वेंशनल होता है, बाई डायरेक्शनल होता है या रैंडम होता है? तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कैसा होता है? तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो होता है वो बाई डायरेक्शनल होता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कैसा होता है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर बाई डायरेक्शनल होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर निम्न प्रकार के प्रिंटर का उदाहरण है। Dot matrix printer, impact printer, non impact printer, laser printer या थ्री डी प्रिंटर। तो देखो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो होता है वो इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। इम्पैक्ट प्रिंटर जो पहले टाइपराइटर होते थे तो वो उस टाइप का ये प्रिंटर होता है। तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कौन सा होता है? इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का उदाहरण क्या है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का उदाहरण है इम्पैक्ट प्रिंटर। इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण क्या है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। ये प्रिंटर के जो सबसे पहले चलते थे, जिनमें रिबन का उपयोग होता था, उसमें डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर आते थे। अगला क्वेश्चन है, ऐसा प्रिंटर जिसमें अक्षर बनाने के लिए प्रिंटर हेड तथा पेपर को एक साथ फोर्स किया जाता है। प्रिंटर हेड तथा पेपर को एक साथ फोर्स किसमें किया जाता है? इम्पैक्ट प्रिंटर में किया जाता है। किसमें किया जाता है? पेपर हेड को और पेपर को। पेपर हेड मतलब जो पेपर को दबाता है और पेपर को, जैसे कि पहले टाइपराइटर होते थे, वो एक साथ दबाता है तो वो एक साथ फोर्स किया जाता है, तो वो कौन सा प्रिंटर कहलाता है? वो इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाता है। निम्न में से कौन सा प्रिंटर ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर सकता? ग्राफ वगैरह नहीं बना सकता, सीधा सच्चा सा प्रिंटर है, केवल कैरेक्टर टाइप कर सकता है। तो वो कौन सा प्रिंटर होता है जो ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर सकता? वो होता है डेजी व्हील प्रिंटर। कौन सा प्रिंटर होता है जो ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर सकता है? वो है daisy wheel printer. Friends, video अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये एमसीक्यू पहुंच सके। और कमेंट करके बताइएगा कि आपको एमसीक्यू सीरीज़ कैसी लग रही है जो मैं लेके आ रही हूँ। और ये यकीन मानिए पूरे एमसीक्यू कर लेंगे तो आप पटवारी में ज़रूर पटवारी बन जाएंगे, या आप सहायक विकास विस्तार अधिकारी बन जाएंगे, या सहायक प्रबंधक बन जाएंगे, है ना। तो अच्छे से तैयारी कीजिए।
अगला है, प्रिंटर की गति को नापने के लिए किस यूनिट का उपयोग किया जाता है? प्रिंटर की गति को मापने के लिए देखो सबसे पहला है सीपीएस। ये जो सीपीएस होता है इसका मतलब होता है कैरेक्टर पर सेकंड। सीपीएस का मतलब क्या होता है? सीपीएस का मतलब होता है कैरेक्टर पर सेकंड। तो इसका भी उपयोग प्रिंटर की गति मापने में करते हैं। दूसरा होता है आईपीएम। दूसरा क्या है? आईपीएम। आईपीएम का मतलब होता है इमेज पर मिनट। आईपीएम का मतलब क्या होता है? इमेज पर मिनट आईपीएम का मतलब होता है। तीसरा है आईपीएम को से भी प्रिंटर की गति मानते हैं। तीसरा है पीपीएम। पीपीएम का मतलब होता है पेज पर मिनट। पीपीएम का मतलब क्या होता है? पे, पेज पर मिनट। तो पीपीएम का मतलब होता है क्या? पेज पर मिनट। और आईपीएम का मतलब क्या होता है? इमेज पर मिनट। और अपन ने ऊपर पढ़ा था सीपीएस। सीपीएस का मतलब होता है कैरेक्टर पर सेकंड। सीपीएस का मतलब क्या होता है? कैरेक्टर पर सेकंड। ये तीनों ही जो है प्रिंटर की गति को नापते हैं और तीनों ही इसके ऑप्शन जो हैं वो सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा डिवाइस आपको कागज के दोनों तरफ मुद्रण करने देता है, मतलब दोनों तरफ छापने देता है? फ्यूज़र, टोनर, डुप्लेक्सर या paper swapping unit. Paper swapping unit. तो ऐसा डिवाइस जो आपको कागज़ के दोनों तरफ मुद्रण करने देता है उसको बोलते हैं डुप्लेक्सर। क्या कहलाता है? डुप्लेक्सर कहलाता है। डुप्लेक्सर एक ऐसा डिवाइस है जो आपको कागज़ के दोनों तरफ मुद्रण करने देता है। अगला क्वेश्चन है, उच्च गुणवत्ता का डिजिटल प्रिंट जिसे पॉलीविनाइल क्लोराइड की सीट पर प्रिंट किया जाता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड की सीट पर किसे प्रिंट किया जाता है? कौन सा डिजिटल प्रिंट है? बैनर, पोस्टर, फ्लैक्स। तो फ्लैक्स को, फ्लैक्स को पॉलीविनोलाई, पॉलीविनाइल क्लोराइड की सीट पर जो है प्रिंट किया जाता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड का सूत्र ये होता है। लेज़र प्रिंटर खालिस्तान से संबंधित है। Line printer, page printer, character printer या डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो लेजर प्रिंटर जो होता है वो पेज से संबंधित है, पेज प्रिंटर, क्योंकि लेज़र प्रिंटर के द्वारा आप पूरा पेज को प्रिंट कर सकते हैं, इसलिए लेज़र प्रिंटर किससे संबंधित है? पेज प्रिंटर से संबंधित है। लेजर प्रिंटर किससे संबंधित है? पेज प्रिंटर से संबंधित है। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके अलावा आप मेरे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, akanksha one nine five seven, इस लिंक से आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स से व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। किसी उत्पाद पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या कहते हैं? प्रिंटेड लाइनों का पैटर्न इस प्रकार से लाइनें आती हैं प्रिंटेड, तो उसको क्या कहते हैं? उसको बोला जाता है बारकोड। किसी उत्पाद पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या बोला जाता है? तो किसी उत्पाद पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को बारकोड बोला जाता है।
आगे बढ़ने से पहले अगर आप पटवारी और ग्रुप टू की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ये नोट्स प्रेफर कर सकते हैं। बहुत आसान भाषा में सरल तरीके से टू द पॉइंट, चाहे वो सामान्य ज्ञान हो, जो सामान्य ज्ञान जिनका तैयार नहीं हो, चाहे अंग्रेजी हो ट्रिक द्वारा, चाहे सामान्य विज्ञान के तीन हज़ार वन लाइनर हो, चाहे व्यापम की परीक्षा में पूछे जाने वाले दो हज़ार वन लाइनर हो, चाहे प्रबंधन के M C Q plus one liner plus theory हो, कंप्यूटर की थ्योरी प्लस ऑब्जेक्टिव हो, गणित तर्क शक्ति हो, हिंदी हो, ये सभी बहुत सरल भाषा में, चाहे करंट अफेयर्स की बुकलेट हो, सब बहुत सही सरल भाषा में आपको दिया जा रहा है। साथ में हम आपको एक ग्रुप भी प्रोवाइड कराते हैं। इस ग्रुप में आपकी तैयारी कराई जाती है, यहाँ महत्वपूर्ण अपडेट दिए जाते हैं, महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी जाती है। ये जो इस प्रकार ये जो व्हाट्सएप का ग्रुप है, यहाँ पे करंट अफेयर्स कराया जाता है, रेगुलर टेस्ट की व्यवस्था है, रेगुलर क्वेश्चन यहाँ पे दिए जाते हैं। आप जैसे जैसे समय बीतेगा यहाँ पे जो जितना भी क्वेश्चन देने की सीरीज़ है वो बढ़ती जा रही है। कंप्यूटर के शॉर्टकट के याद कराए जा रहे हैं, करंट अफेयर्स दिया जा रहा है, रीजनिंग कराई जा रही है, ट्रिक द्वारा किस तरह से किस सवाल को हल कर सकते हैं, छोटे छोटे की पॉइंट इस ग्रुप में दिए जाते हैं। ये ग्रुप आपके लिए कोचिंग का काम करता है। अगर आप ये सब लेना चाहते हैं तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ऊपर एक नंबर दिया गया है six two six zero one nine zero nine double four. Bharat में कहीं भी रहते होंगे आपके पास ये डिलीवर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, इंकजेट प्रिंटर के रंगीन स्याही का जो बॉटल होता है उसमें मूल रंगों की संख्या कितनी होती है? इंकजेट प्रिंटर के रंगीन स्याही में, तो इंकजेट प्रिंटर के इंकजेट प्रिंटर के रंगीन स्याही के बॉटल में मूल रंगों की संख्या कितनी है? इंकजेट प्रिंटर के रंगीन स्याही के बॉटल में मूल रंगों की संख्या कितनी है? तो आ, मूल रंगों की संख्या जैसे कितनी होती है? तीन होती है। इंकजेट प्रिंटर के र, प्रिंटर के रंगीन स्याही के बाट, बॉटल में मूल रंगों की संख्या कितनी है? तीन है। निम्न में से कौन सा प्रिंटर आमतौर पर डीटीपी के हेतु उपयोग में लाया जाता है? डीटीपी के लिए, तो डीटीपी के लिए किसको प्रयोग में लाया जाता है? डीटीपी के लिए थर्मल जो है थर्मल प्रिंटर का उपयोग लाया जाता है। नहीं सॉरी, डीटीपी के लिए लेज़र प्रिंटर को उपयोग में लाया जाता है। डीटी डेस्कटॉप पब्लिशिंग होता है डीटीपी का मतलब, और इसके लिए लेज़र प्रिंटिंग को जो है उपयोग में लाया जाता है। किसने थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक का आविष्कार किया था? थ्री डी तकनीक प्रिंटिंग तकनीक का आविष्कार किसने किया था? चार्ल्स हुल ने किया था। थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक का विकास किसने? चार्ल्स हुल ने। प्रिंटर की गुणवत्ता किस कैसे नापी जाती है? एक लाइन में बिंदुओं की संख्या के आधार पर, एक पेज में बिंदुओं की संख्या के आधार पर, इंच में बिंदुओं की संख्या के आधार पर, एक वर्ग इंच में बिंदुओं की संख्या के आधार पर। तो एक वर्ग इंच में बिंदुओं की संख्या के आधार पर तो एक वर्ग इंच में बिंदुओं की संख्या के आधार पर जो है प्रिंटर की गुणवत्ता नापी जाती है। निम्नलिखित में से कौन एक इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं है? देखो डेजी व्हील प्रिंटर भी है, डॉट मैट्रिक्स भी है और लाइन प्रिंटर भी है। ये तीनों इम्पैक्ट प्रिंटर हैं। और जो थर्मल प्रिंटर है ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। थर्मल प्रिंटर कैसा है? थर्मल प्रिंटर जो होता है वो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक इम्पैक्ट प्रिंटर है? इम्पैक्ट प्रिंटर, लाइन प्रिंटर भी इम्पैक्ट प्रिंटर है, डेजी व्हील भी इम्पैक्ट है, डॉट मैट्रिक्स भी है, तो ये तीनों ही हो जाएंगे। एक डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो होता है वो किस प्रकार से करता है? पूरी लाइन प्रिंट करता है, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है, एक से अधिक कॉपी करता है या एक बार में एक अक्षर प्रिंट करता है? तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो है एक बार में एक अक्षर प्रिंट करता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या करता है? एक बार में एक अक्षर प्रिंट करता है। ब्लैंक कैरेक्टर प्रिंटर है जो एक समय में एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है, एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है dot matrix printer. Dot matrix printer एक समय में एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है। अगला है लेज़र प्रिंटर कैसा होता है? तो laser printer line, band, dot matrix या पेज। तो लेज़र प्रिंटर होता है पेज प्रिंटर, क्योंकि जो एक बार में ये पूरा एक पेज प्रिंट करता है। अगला है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से मुद्रित करने हेतु किसका उपयोग किया जाता है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में रिबन का उपयोग किया जाता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में प्रिंट करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? रिबन का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करके हार्ड कॉपी तैयार की जाती है? Typewriter, laser printer, dot dot matrix printer, सभी सभी के द्वारा हार्ड कॉपी प्रिंट की जाती है। यूएसए की संस्था एमआईटी ने 2016 में प्रिंट की एक नई तकनीक विकसित की, इसको क्या बोला जाता है? 4D printing. 2016 में कौन सी तकनीक विकसित हुई है? 4D printing विकसित हुई है। किसी कंप्यूटर में कौन सा डिवाइस कार्यात्मक रूप से कीबोर्ड के विपरीत होता है, कुंजी पटल के विपरीत होता है? तो ये मतलब इनपुट के विपरीत होता है। आउटपुट इनमें क्या दिख रहा है? प्रिंटर आउटपुट है, जॉयस्टिक, माउस, कीबोर्ड इनपुट है, तो अलग क्या दिख रहा है? प्रिंटर। तो प्रिंटर आसान हो जाए, जो आंसर हो जाएगा। इनमें से एक कैरेक्टर प्रिंटर नहीं है। देखो inkjet printer, golf ball printer, band printer और thermal. Band printer character printer नहीं है, बाकी ये तीनों ही कैरेक्टर प्रिंटर हैं। प्रिंटर जिसमें हेड हेड के कागज़ पर प्रभाव के दबाव से दबाव से कैरेक्टर प्रिंट होता है, इम्पैक्ट इम्पैक्ट मतलब दबाव लग रहा है। पेरीफेरल पेरीफेरल उपकरण का उदाहरण है। पेरीफेरल उपकरण वो होते हैं जो बाहर से जोड़े जाते हैं सहायता के लिए, तो ये इसमें बाहर से क्या सीपीयू माइक्रो प्रोसेसर वर्ड अंदर ही रहता है। प्रिंटर क्या है? पेरीफेरल उपकरण है। इनमें इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा है? डॉट मैट्रिक्स, ड्रम प्रिंटर, दोनों, तो ए और बी दोनों ही इम्पैक्ट प्रिंटर हैं।
अगला है, निम्न में से क्या एक हॉट हार्ड कॉपी बनाता है? Dot matrix, line printer, plotter या सभी? कौन हार्ड हार्ड कॉपी बनाता है? तो ये तीनों ही हार्ड कॉपी बनाते हैं, तो आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला है, लेज़र प्रिंटर में किस चीज़ का उपयोग होता है? प्रकाशीय ड्रम, लेज़र बीम, आवेशित स्याही टोनर या उपरोक्त सभी। तो सभी का प्रयोग लेज़र प्रिंटर में होता है। अगला है, कौन से प्रिंटर में सूखी स्याही का उपयोग होता है? सूखी स्याही का उपयोग किस में होता है? लेज़र प्रिंटर में। लेज़र प्रिंटर में सूखी स्याही का उपयोग किया जाता है। किसमें? लेज़र प्रिंटर में, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस एक प्रिंटर का प्रकार है? Cathode ray, liquid cathode ray tube so C R T बोलते हैं, लिक्विड क्रिस्टल डी जिसको एल सी डी बोलते हैं, liquid crystal display, light emitting diode L E D को बोलते हैं, और थर्मल फ्लैट बेड जो होता है वो प्रिंटर का एक प्रकार है। तो इसका आंसर हो जाएगा thermal flat bed. So friends, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। आशा है आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा, और अगर आप हमारे नोट्स लेना चाहते हैं तो व्हाट्सअप कीजिएगा। Okay friends, thank you.